Welcome दोस्तों, आप सभी का हमारे नए वीडियो में स्वागत है। फ्रेंड, आज के वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी जड़ी बूटी लेकर आया हूँ जो हमारे शरीर को निरोग बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यह हमारे शरीर से कई सारे खतरनाक रोगों को बहुत ही आसानी से ख़त्म करता है। इस अद्भुत जड़ी बूटी का नाम है दोस्तों छुई मुई और इसे lajwanti के नाम से जाना जाता है। छुई मुई का यह पौधा, यह lajwanti का पौधा, इसे आप छूते ही इसकी पत्तियाँ सिकुड़ जाती हैं। ध्यान से देख लीजिए, पहचान लीजिए इस अद्भुत औषधि को। आपने इसे कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा। यह खेत खलिहानों में दोस्तों, पानी के किनारे, सड़क के किनारे यह आपको देखने को आसानी से मिल जाएगा। इसे लोग अपने गमले में भी इसे लगाते हैं। यह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों चलिए इसके आयुर्वेदिक औषधीय फ़ायदे के बारे में जाने। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों यह बवासीर के रोगियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो बवासीर के रोगी हैं, भगंदर जैसी खतरनाक बीमारी को यह ठीक करता है। बवासीर के रोगी छुई मुई के दोस्तों पंचांग को लें, इसकी जड़, फूल, पत्तियां, तना, पूरे पौधे को ही जड़ सहित उखाड़ लें और इसे आपको दोस्तों छाए में सुखाएं। आपको इसे छाए में सुखाकर इसे पीसकर इसका पाउडर कर लें। इसे पाउडर करने के बाद आपको इसके आपको दोस्तों इसमें आपको देसी खांड देसी खांड में मिलाकर प्रतिदिन एक एक चम्मच की मात्रा में देसी खांड में मिलाकर इसे चाटें। इससे आपकी बवासीर की समस्या बहुत ही आसानी से ख़त्म हो जाएगी। यह बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। यह मूत्रल समस्या, जिन्हें पेशाब में जलन होती है, पेशाब रुक रुक कर आता है, पेशाब की संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या अगर आपको है तो आपको दोस्तों ले लेना है। इसके पत्तों को आपको lajwanti के पत्तों को लें और इसे आपको पीस कर इसका रस निकाल लें लगभग 100 ग्राम की मात्रा में और एक लीटर पानी में मिलाकर इसे गर्म करें। जब 500 ग्राम की मात्रा में पानी बचे, आधा लीटर की मात्रा में, इसे छान कर किसी कांच के बोतल में भर के रख दें और दोस्तों इसका सेवन करें 10-10 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम। आपको यही 500 ग्राम की मात्रा में बनाई गई डोज अगर आप सेवन कर लेते हैं तो आपको जीवन में कभी भी मूत्र की समस्या नहीं आएगी। यह इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों, यह बुखार, अगर आप बुखार से परेशान रहते हैं या कभी भी आपको बुखार होता है, आपका प्लेटलेट डाउन होता है या आपको किसी भी को बुखार की समस्या है, बुखार आने से हमारा प्लेटलेट डाउन हो जाता है या बुखार अगर आपका नहीं छोड़ रहा है तो आपको इसके पत्तों को लें और आपको लेना है चिरैता। चिरैता आपको आयुर्वेदिक स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। चिरैता लें और गिलोय और पीस कर इसका काढ़ा बनाकर दोस्तों सेवन करें। इससे आपकी दोस्तों एक एक ढक्कन का सेवन करते हैं अगर आप काढ़े में, तो आप देखेंगे कि आपका कितना भी पुराना बुखार हो, कैसा भी बुखार है, आपकी हड्डियों में भी बुखार है तो यह आपको ठीक कर देगा। दोस्तों, यह हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है, हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करता है। जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर है, जो बहुत ही जल्दी जल्दी बीमार हो जाते हैं, तरह तरह की बीमारियां अगर आपको हो जाती हैं, आप बहुत ही जल्दी बीमार होते हैं, तो यह आपके लिए फ़ायदेमंद है छुई मुई। इसके लिए आपको इसके पूरे पंचांग को लें और इसका काढ़ा बनाकर रख लें और एक महीने लगातार आप इसका दोस्तों 10-10 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम तक सेवन करते रहिए। एक महीना आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बिल्कुल मजबूत हो जाएगी, बहुत ही ताकतवर होगी आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता, आपकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, आप कभी भी बीमार ही नहीं होंगे। तो दोस्तों, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दें। वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं अगर कोई सवाल है तो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में, रिलेटिव में शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए।